वैसे तो खाना बनाने और कुछ भी गर्म करने के लिए गैस का ही उपयोग होता है, लेकिन अपने पोर्टेबिलिटी की वजह से इलेक्ट्रिक केटल काफ़ी ज़्यादा उपयोगी सिद्ध होते हैं और आप इसे रूम में भी रख सकते हैं। वैसे जो स्टूडेंट हैं हॉस्टल में रहते हैं या फिर जो लोग घर से बाहर रहते हैं उन्हें इलेक्ट्रिक केटल की इम्पोर्टेंस पता होगी, क्योंकि इसमें पानी गर्म करने के अलावा चाय, कॉफ़ी या फिर इंस्टेंट फूड भी बनाया जा सकता है। हालांकि ये बात अलग है कि केटल कंपनी इसमें सिर्फ पानी गर्म करने की ही सलाह देती है। तो आज मेरे पास है इंडिया में सबसे अधिक बिकने वाला इलेक्ट्रिक केटल में से एक पिजन का अमेज प्लस। तो आइए इसकी unboxing करते हैं।
तो ये रहा हमारा बॉक्स, जिसके ऊपर कुछ बेसिक फीचर लिखा हुआ है, जिसमें इस इलेक्ट्रिक केटल की कैपेसिटी डेढ़ लीटर और इसकी पावर रेटिंग 1500 वाट लिखा हुआ है। वहीं इस बॉक्स के दूसरी तरफ कुछ और इन्फॉर्मेशन दिया गया है, जिसमें बताया गया है कि इसकी बॉडी हाइजेनिक स्टेनलेस स्टील से बनी हुई है और इसमें एलईडी इंडिकेटर दिया गया है। इसके अलावा इसमें कार्ड वाइंडिंग है, जिसके बेस के नीचे आप इसके तारों को लपेट सकते हैं। अब इस बॉक्स में लिखे हुए प्राइस की बात करें तो इसमें बारह सौ पैंतालीस रुपये की एमआरपी लिखी हुई है, लेकिन यह केटल आपको ऑनलाइन लगभग छः सौ रुपये का पड़ेगा। वहीं इस केटल की मैन्युफैक्चरिंग इंडिया में हुई है, जो कि इसके बॉक्स में प्राउडली मेंशन किया गया है। तो आइए इस बॉक्स को ओपन करके देखते हैं। तो ये हो गया हमारा बॉक्स ओपन, जिसमें एयर बबल सीट में हमारा केटल रैप किया हुआ है। इसके अलावा इसके बॉक्स में वारंटी कार्ड भी दिया गया है, जिसमें इस प्रोडक्ट का यूज़र मैनुअल भी है। इसके अलावा इस केटल का बेस भी इस बॉक्स में अलग से दिया गया है, जो कि 360 डिग्री कॉर्ड बेस है और इसी के ऊपर आपको केटल को रखना है। और जैसे ही आप केटल को इस बेस में रखेंगे, इस बेस से केटल कनेक्ट हो जाएगा और बेस से होते हुए इलेक्ट्रिक सप्लाई केटल में पहुंच जाएगी। अब इस बेस के केबल लेंथ की बात करें तो इसकी लंबाई लगभग एक मीटर है। तो ये रहा हमारा अमेज प्लस इलेक्ट्रिक केटल। इसकी बॉडी ओवल शेप में है, जो कि स्टेनलेस स्टील से बनी हुई है और इसके बाकी पार्ट्स इंडस्ट्री ग्रेड प्लास्टिक के हैं। इसमें नीचे की तरफ रेड कलर का इंडिकेटर है, जो कि पावर सप्लाई को बताता है और इसके अलावा इसके हैंडल में ऊपर की तरफ पावर ऑन ऑफ स्विच दिया गया है। और यह kettle auto cut off feature के साथ आता है, जिसका फ़ायदा यह है कि पानी उबालने पर केटल अपने आप बंद हो जाता है, जिससे ओवर हीटिंग की वजह से इस केटल के हीटिंग कॉइल ख़राब नहीं होते।
वहीं इसके लिड यानी कि ढक्कन पर पुश फ्लिप बटन दिया गया है, जिसे दबाकर आप ढक्कन को खोल सकते हैं। वैसे स्टील बॉडी होने की वजह से यह केटल रस्ट प्रूफ है और आप इस केटल को आसानी से धुल सकते हैं। इसके अलावा यह डिश वॉशर सेफ भी है। वैसे केटल के नीचे की तरफ ये मेटल कनेक्टर दिया गया है, जो कि बेस में प्लग की तरह जाकर के फिट हो जाता है। वहीं इसका जो हीटिंग कॉइल है वो 1500 वाट का है, जो कि इस केटल को काफ़ी जल्दी गर्म कर देता है।
वैसे आप कोई भी हीटिंग इक्विपमेंट खरीदते हैं, जैसे कि हीटर, प्रेस, इंडक्शन, तो उस डिवाइस का वाटेज बहुत ज़्यादा मायने रखता है, क्योंकि जितना ज़्यादा वाटेज होगा वह इक्विपमेंट उतना ही जल्दी और ज़्यादा गर्म होगा। अब जैसे कि एक 900 वाट का केटल है तो वह ऑन एंड एवरेज एक लीटर पानी को 8 से 9 मिनट में गर्म करेगा। वहीं दूसरी तरफ उतना ही पानी एक 1500 वाट का इलेक्ट्रिक केटल महज 3 से 4 मिनट में ही गर्म कर देगा।
आप जैसे ही केटल को इसके बेस में रखेंगे तो ये आसानी से उसमें फिट हो जाएगा और वहीं बेस के ऊपर केटल को आप 360 डिग्री एंगल में मूव भी करा सकते हैं। और जब आपका पानी या सूप इस केटल में गर्म हो जाए तो आप केटल को उठा करके उसे दूसरे बर्तन में सर्व कर सकते हैं। अब मैं आपको इस केटल की सप्लाई ऑन करके दिखाता हूँ। तो आप इसकी सप्लाई को जैसे ही ऑन करेंगे तो केटल का एलईडी इंडिकेटर जलने लगेगा और इसमें हीटिंग शुरू हो जाएगी। मैं इसमें आपको पानी गर्म करके भी दिखाता हूँ। तो सिंपली इसके ढक्कन को खोल करके इसमें पानी डालना होता है। वैसे यह काम आप हमेशा पावर सप्लाई को ऑफ करके ही करें और केटल में बिना लिक्विड डाले उसे गर्म ना करें। वैसे जब केटल वर्क करता है और इसमें कुछ बॉयल होता है तो इसमें से कुछ इस तरीके की आवाज़ आती है। वहीं इसमें ऊपर की तरफ स्पाउट दिया गया है, जिससे आप बिना ढक्कन खोले लिक्विड को सर्व कर सकते हैं। स्पाउट के अंदर छोटे-छोटे छेद हैं जिनसे लिक्विड बाहर आता है। तो इस केटल को ऑन किए महज 45 सेकंड ही हुए और इसने इतने ही समय में पानी को उबाल दिया। वैसे ये 250 एम एल ही पानी था और अगर इसमें आप 1.5 लीटर पानी उबालेंगे तो उसमें थोड़ा ज़्यादा समय लगेगा।
तो आपको मेरा ये वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। वहीं इस वीडियो को लाइक एंड शेयर करने के साथ मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।